बालाघाट शहर में पहली बार लेजर हेयर रिडक्शन, अनचाहे बालों को अब निकाले आसानी से बिना दर्द के, no waxing, no threading, only laser. संपर्क करें doctor Mitali Pardhi, Mitali skin centre, Mitali hospital, Balaghat.
भले ही बालाघाट जिले की छह विधानसभाओं में 17 नवंबर को शांतिपूर्वक मतदान होने का दावा प्रशासन कर रहा था, किंतु धीरे धीरे अब 17 नवंबर को हुए शांतिपूर्वक मतदान के बाद परस्पर दो राजनीतिक विरोधी पार्टियों के चुनाव के समय हुए मनमुटाव अब विवाद के रूप में सामने आना शुरू हो गए हैं। ऐसा ही मामला जिला मुख्यालय के वार्ड क्रमांक 25 में 18 नवंबर की रात्रि 10 बजे देखने को मिला, जहां पर मतदान के दिन हुए दो पक्षों के बीच वाद विवाद की कहासुनी इतनी बढ़ गई कि 17 नवंबर को तो कुछ नहीं हुआ, पर 18 नवंबर की देर रात वार्ड क्रमांक 25 हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी के गार्डन में 200 से 300 लोग जमा हो गए और देर रात तक काफ़ी हंगामा होता रहा। किंतु इसकी जानकारी पुलिस को मिलने के बाद दोनों पक्षों में आपसी समझौते के बाद मामला को खत्म किया गया।
आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव 17 नवंबर को छह विधानसभा में शांतिपूर्वक खत्म हो चुका है, किंतु चुनाव खत्म होने की रात्रि से ही चुनाव को लेकर हुए आपसी मतभेद के बाद वाद विवाद का मामला सामने आने लगे, जिसमें पहला मामला बैहर विधानसभा के दमोह में हुआ था, जो काफ़ी चर्चित रहा, जिसमें भाजपा प्रत्याशी के द्वारा कांग्रेसी कार्यकर्ता को जान से मार डालने की और कफन लाने की बात ऑडियो में कही गई थी। हालांकि उसमें पुलिस के द्वारा कार्रवाई करते हुए उक्त मामले में एफआईआर दर्ज कर ली गई, किंतु पुनः 19 नवंबर को शहर में फिर एक जनचर्चा फैल गई कि 17 नवंबर को हुए मतदान के दिन सीएम राइस स्कूल में भाजपा के द्वारा मतदान के समय मतदाताओं को प्रलोभित करने को लेकर एक विवाद हुआ था, जो कि उस समय शांत हो गया, किंतु उसका भी कांग्रेस के द्वारा विरोध किया गया था। किंतु चुनाव खत्म होने के बाद यह विवाद फिर बढ़ गया और 18 नवंबर की रात्रि 10 बजे ward number 25 housing board colony में एक कांग्रेस कार्यकर्ता सीएम राइज स्कूल में विरोध करने के लिए फलस्वरूप भाजपा पदाधिकारी व भाजपा के कार्यकर्ताओं के द्वारा कांग्रेस कार्यकर्ता के घर housing board colony ward number 25 में जाकर 200 से 300 भाजपा कार्यकर्ता सहित भाजपा समर्थकों के द्वारा कांग्रेस कार्यकर्ता के घर को घेर कर उनके बेटे और पिता को घर से बाहर आने के लिए कहा गया जाने लगा। इसके बाद कांग्रेस कार्यकर्ता के द्वारा उक्त घटना की सूचना कांग्रेसी प्रत्याशी अनुभा मुंजारे को दी गई और जब अनुभा मुंजारे अपने कांग्रेस कार्यकर्ता के घर पहुंची और जब उन्होंने पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों को फोन की, तब कुछ का-, भाजपा कार्यकर्ता वहां से चले गए और मौके की नजाकत को देखते हुए जैसे ही सूचना पुलिस को भी लगी तो पुलिस भी वहां पहुंच गई और दोनों पक्षों के बाद वाद विवाद के मामला वहीं समाप्त हो करवा दिए गए और चर्चा का विषय 19 नवंबर को राजनीतिक गलियारों सहित शहर के चौक चौराहों में चर्चा का विषय बना रहा। आखिरकार यह भाजपा की हार की बौखलाहट है जो अब सीधे प्रहार कर रही है और यदि ऐसी स्थिति रही तो क्या शहर की जनता को शांति का टापू बताने वाली भाजपा क्या शहर को फिर एक बार शांति का टापू बना पाएगी या फिर इसी तरह शहर में गुंडागर्दी का माहौल चलते रहेगा? लोग तो जनचर्चा में यह भी कह रहे थे कि शायद यह वही विवाद है जो सीएम राइज स्कूल में निर्वाचन करने आए निर्वाचन दल के द्वारा पहले मतदान करने आए मतदाता का स्वागत न करते हुए नगरपालिका अध्यक्ष का स्वागत करते हुए आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन किया गया था। इसको लेकर कांग्रेस से नेताओं के द्वारा इसका विरोध भी किया गया था, किंतु शायद जितना मुंह उतनी बातें। फिलहाल PADMESH 24/7 इस विवाद की मूल वजह तक नहीं पहुंच पाया। शहर में चल रही जनचर्चा से यही खबर निकलकर सामने आई है। जब हमारे द्वारा सीएसपी अंजुल मयंक मिश्रा से दूरभाष पर संपर्क करते हुए उक्त विवाद को लेकर जानकारी ली गई तो उन्होंने बताया कि उन्हें भी जानकारी लगी थी कि शहर के वार्ड क्रमांक 25 में दो पक्षों में विवाद चल रहा है, जिस पर पुलिस मौके पर पहुंची और पुलिस के द्वारा दोनों पक्षों को समझाइश देते हुए भीड़ को हटाया गया और दोनों पक्षों के द्वारा आपसी सहमति से विवाद खत्म कर लिया गया है। किसी ने भी 19 नवंबर को किसी प्रकार की कोई पुलिस में शिकायत नहीं की, जिस कारण से अभी तक कोई विषय में जिस कारण से अभी तक इस विषय में कोई भी एफआईआर दर्ज नहीं हुई है।